हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम कक्षा नौ के गणित विषय के पेपर को हल करने वाले हैं, जो कि एकदम रियल पेपर है। यह आपके ardhvarshik exam के लिए रामबाण साबित होने वाला है। अगर आप इस पेपर को पूरा हल कर लेते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट मैं दावा के साथ कर सकता हूं कि आप सत्तर में से सत्तर नंबर प्राप्त करेंगे। तो देख सकते हैं एकदम रियल पेपर है जो कि आपके ardhvarshik exam में होने वाला है। यही पेपर आपके एग्जाम में आएगा अगर आपका कोड सेम रहता है। तो देख सकते हैं पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है कि संख्या 1.999 को p बटे q के रूप में लिखना है। तो यह क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल सरल क्वेश्चन है। इसको आपको मैंने लगाने के लिए कई विधि बताया है, तो आप देख सकते हैं इसको आप सिंपली आप यक्स मानेंगे। क्या मानेंगे? यक्स मानेंगे तो यक्स बराबर 1.999 आएगा। इसको आप हम 9 के ऊपर बार भी लिख सकते हैं। दोनों संख्या में हम 10 का गुणा करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दस यक्स, और जब इसमें 10 का गुणा करेंगे तो एक अंक इधर ट्रांसफर हो जाएगा तो उन्नीस दशमलव नाइन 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 हो जाएगा। और जब इन दोनों को हम माइनस कर देंगे, यानी इसको इसको मानेंगे समीकरण एक और इसको मानेंगे समीकरण दो, यानी समीकरण दो में से समीकरण एक को हम माइनस कर देंगे तो दस में से यक्स जाएगा तो नौ यक्स आ जाएगा, और इधर उन्नीस में से एक घटाएंगे तो सिंपली से अट्ठारह आ जाएगा। तो यहाँ से नौ इक्का नौ, नौ दूना अट्ठारह, तो इसका आंसर आपका दो आ जाएगा। कितना? ऑप्शन नंबर इसका सी वाला बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं कि संख्या करणी में दो का दशमलव प्रसार क्या होता है। तो जो करणी में दो का दशमलव प्रसार one point one four two one बहुत संख्या संख्या होती है जो कि अशांत अनावर्ती होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? Option number C right answer हो जाएगा। तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से एक आपको अपरिमेय संख्या ज्ञात करना है। यहाँ पर देख सकते हैं दिया अपरिमेय इररेशनल नंबर ज्ञात करना है। जैसे कि करणी में उनचास है तो इसका हम वर्गमूल निकालेंगे तो सात हो जाएगा। करणी में नौ है तो इसका वर्गमूल निकालेंगे तो तीन हो जाएगा। करणी में सोलह है इसका वर्गमूल निकालेंगे तो चार हो जाएगा। तो ये सभी संख्याएं क्या है जो कि वो परिमेय संख्या है, लेकिन करणी में अट्ठारह का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो यह संख्या क्या होगी? अपरिमेय संख्या होगी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर है निम्नलिखित में से बहुपद नहीं है, तो बहुपद नहीं है तो यह क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको समझ कर जाना है। बहुपद क्या होगी? जो चर पद होता है, यह चर पद का मान पूर्णांक होना चाहिए। कौन? धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए। कौन सी संख्या? यदि चर पद का मान यानी चर पद की घात क्या होगी, चर पद की जो घात है वह धनात्मक पूर्णांक होगी तो वही बहुपद होगा। अगर ऋणात्मक पूर्णांक और भिन्नात्मक पूर्णांक होगा तो वह संख्या क्या हो गई, बहुपद नहीं होगी। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर पहली ऑप्शन देखते हैं तो यहाँ पर यक्स स्क्वायर है, यहाँ पर यक्स है, यहाँ पर ये देख सकते हैं जो कि ये सभी धनात्मक पूर्णांक है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन ये भी धनात्मक पूर्णांक है, डी वाला ये भी धनात्मक पूर्णांक है। जबकि सी वाले ऑप्शन की बात करते हैं तो यहाँ चार बटे यक्स घाते तीन है, यक्स को ऊपर भेजेंगे तो यक्स घाते माइनस तीन आ जाएगा, तो यह ऋणात्मक पूर्णांक हो जाएगा, तो यह संख्या बहुपद नहीं होगी, तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया कि पी एक्स बराबर यक्स प्लस तीन, तो P x plus P P minus x ज्ञात करना है। जैसे यक्स प्लस तीन है प्लस आपको ज्ञात करना है पी माइनस यक्स, यानी यक्स के स्थान पर क्या करना है, पी एक्स को माइनस एक्स प्लस थ्री रख लेना है। तो इन दोनों का गुणा करेंगे तो x plus three minus x minus three और दोनों सभी को घटा देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका राइट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं दिया कि यदि x plus one बहुपद two x square plus k s का गुणनखंड है तो k का मान ज्ञात कीजिए। ऐसा क्वेश्चन दे तो सिंपली आपको इसके बराबर जीरो रख लेना है, तो यानी x plus one के बराबर जीरो रखेंगे तो x का मान आपका सिंपल तरीके से माइनस वन आ जाएगा। तो माइनस वन इसमें पुट करेंगे तो टू माइनस वन का whole square plus k minus one बराबर जीरो, तो स्क्वायर करेंगे माइनस का तो प्लस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू माइनस यक्स बराबर जीरो, यक्स नहीं क्या हो जाएगा के, के हो जाएगा जीरो, तो के बराबर आपका टू आ जाएगा, के बराबर कितना आ जाएगा टू आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है कि मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है। तो आप सभी जानते हैं जो मूल बिंदु का निर्देशांक होता है जीरो कामा जीरो होता है। कितना होता है, जीरो कामा जीरो होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि माइनस सिक्स और आठ के अक्ष के वाई अक्ष से आपको दूरी ज्ञात करना है। जैसे कि मान लीजिए एक ग्राफ हो गया, क्या हो गया, एक ग्राफ हो गया, इसको कहेंगे यक्स अक्ष, इसको कहेंगे वाई अक्ष। यक्स अक्ष पर माइनस सिक्स मात्रक उधर जाएंगे तो यानी one two three four five six, मान लीजिए यहाँ पर सिक्स है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच की दूरी कितना सिक्स मात्रक है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी कितनी है आठ मात्रक है, और ये दोनों मिलती है कहाँ पर, यहाँ पर आकर, तो ये बिंदु हो जाएगा कितना माइनस सिक्स कामा आठ। तो पूछ रहा है ये संख्या क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगा, ये भी सिक्स हो जाएगा, ये भी एट हो जाएगा और ये भी एट हो जाएगा। पूछ रहा है वाई अक्ष से दूरी, ये क्या है वाई अक्ष, ये है वाई अक्ष, यहाँ पर देख लीजिए वाई अक्ष कौन सा वाई अक्ष है, यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये क्या है वाई अक्ष, और यहाँ से आपको दूरी ज्ञात करना है, यहाँ से आपको क्या करना है दूरी ज्ञात करना है। तो यहाँ से दूरी कितना है माइनस सिक्स मात्रक है, कितना है ना, तो इसका उत्तर हो जाएगा माइनस सिक्स मात्रक। क्या हो जाएगा माइनस सिक्स मात्रक। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं नौवां नंबर का है कि रेखा यक्स प्लस तीन वाई क्या कहा है, रेखा यक्स प्लस तीन वाई बराबर दस स्थित बिंदु का निर्देशांक बताना है। ऐसा क्वेश्चन दे तो आपको ऑप्शन पुट कर लेना। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर दो वाला पुट करेंगे, यक्स के स्थान पर वन रखेंगे तो वन होगा, तीन का तीन हो जाएगा, वाई के स्थान पर तीन रखेंगे तो तीन हो जाएगा, और वन प्लस तीन तरीका नौ बराबर दस हो जाएगा।
यहाँ भी दस दिया, तो यह ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया है x बराबर तीन वाई बराबर दो और संख्याबद्ध समीकरण दिया two x plus five y के बरा का मान ज्ञात करना है। तो x का मान यहाँ टू पुट करेंगे तो टू गुणे टू हो जाएगा, y का मान क्या पुट करेंगे टू, यहाँ पर थ्री है, सॉरी x का मान थ्री है, इसका मान टू है, तो तीन दूना छः और पाँच दूना दस और दस और छः कितना होता है सोलह होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते कह रहा है कि एक त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर नहीं है तो बड़ी भुजा के सामने का कोण हमेशा बड़ा होगा, इसका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर का कि पैंसठ का आपको कोटि पूरक कोण यानी पूरक कोण बताना है। जब दो कोणों का योग नब्बे डिग्री के बराबर उसे कोटि पूरक कोण कहते हैं, इसमें नब्बे में से हम पैंसठ को माइनस कर देंगे तो आपका पच्चीस डिग्री आ जाएगा। कितना पच्चीस डिग्री, इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे समपूरक कोण पूछे तो एक सौ अस्सी में से माइनस कर देंगे। उसके बाद कहा कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण क्या होता है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण सिक्सटी डिग्री होता है, तो इसका option number C right answer हो जाएगा। उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन दिया कि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी है, जैसे कि मान लीजिए ये त्रिभुज हो गया क्या ए बी सी, ये त्रिभुज हो गया ए, ये त्रिभुज हो गया बी, ये त्रिभुज हो गया सी। कह रहा है कि भुजा ए बी, जो भुजा ए बी है इसके सामने का कोण ए हो गया, इस भुजा ए बी के सामने का कोण सी हो गया, और कह रहा है कि भुजा कौन बी सी, भुजा क्या है बी सी, यानी भुजा बी सी ए हो गया, इसके सामने का कोण ए हो गया, यानी ये एक कोण और एक कोण आपस में क्या है बराबर है। और यहाँ पर कोण बी का मान कितना दिया है एट्टी डिग्री दिया है, तो आपको यक्स का मान यानी ई का मान ज्ञात करना है, तो यक्स से आपका टू एक्स हो जाएगा और यहाँ पर ए एट्टी हो जाएगा। त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योगफल 180 डिग्री के बराबर होता है, 180 को उधर ट्रांसफर करेंगे तो 180 में से 80 आएगा 100 आ जाएगा, तो टू एक्स बराबर आपका 100 डिग्री आ जाएगा, और 100 में जब दो से भाग देंगे तो आपका 50 डिग्री आंसर आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर इसका सी बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन दिया कि एक आयत की भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने पर कौन सी आकृति बनती है। तो आपके सामने जैसे कि मान लीजिए मैं एक आयत यहाँ पर बना देता हूँ, एक आयत हो गया, और आयत बनाने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ इसके मध्य बिंदु को मिलाता हूँ। जैसे कि इसका हो गया एक मध्य बिंदु यहाँ पर, इसका मध्य बिंदु यहाँ हो गया, इसका मध्य बिंदु यहाँ हो गया और इसका मध्य बिंदु यहाँ हो गया। इन सभी को हम मिला देते हैं तो यहाँ पर देखेंगे एक समांतर चतुर्भुज आपका बन जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं के कोण क्या होते हैं। तो समांतर चतुर्भुज की जो सम्मुख भुजाओं के कोण होते हैं बराबर होते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन कहा है कि यूक्लिड द्वारा लिखित पुस्तक में एलिमेंट्स के कुल कितने साध्य होते हैं, तो इसके कुल तेरह साध्य होते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी राइट उत्तर हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बिंदु में कितनी बीमाएं होती है, तो एक बिंदु में थ्री बीमाएं होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर भी डी राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक त्रिभुज की माध्यिका उसे विभाजित करती है, तो एक जो त्रिभुज की माध्यिका उसे विभाजित करती है दो बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुज में, इसका ऑप्शन नंबर ई वाला बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन आप जानते हैं इसका अनुपात कितना होता है, टू पॉइंट वन होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं गुणात्मक प्रश्न है, यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, इसे पी बटे क्यू के रूप में लिखना है, तो इसको आप आसान तरीके से लगा लेंगे, जैसे मैंने आपको बताया उसी तरीके से इसका लगेगा। इसका आपको हर का परिमेयकरण करना है, तो इसे हर का परिमेयकरण करेंगे तो यहाँ माइनस है तो ऊपर प्लस कर देंगे, तो कड़ी में पाँच प्लस कड़ी में तीन अपान कड़ी में पाँच प्लस कड़ी में तीन, तो इसका गुणा इसमें कर देंगे तो पाँच कोष्टक में कड़ी में पाँच प्लस कड़ी में तीन बटे इसको हल करेंगे तो पाँच और तीन कितना जाएगा दो हो जाएगा, कितना आंसर आ जाएगा इसका दो आ जाएगा। इस तरह से आप इसका उत्तर निकाल लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है दो सौ छप्पन के घाते पाँच बटे चार, दो सौ छप्पन होता है चार के घाते कितना चार होता है, और यहाँ पर है पाँच बटे चार, यहाँ से चार चार कैंसिल हो जाएगा तो यानी चार के घाते पाँच, दो सौ छप्पन, फिर में दो सौ छप्पन में भी चार का गुणा कर देंगे, आपका आंसर आसान तरीके से आ जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, दिया कि x square plus five x minus k x minus बारह को एक्स प्लस वन से पूर्णतः विभाजित करता है तो के का मान ज्ञात कीजिए। यदि ऐसा पूर्णतः विभाजित करें तो इसके बराबर आपको जीरो लेना है, तो एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा माइनस वन, तो इसमें आपको माइनस वन पुट कर देना। माइनस वन पुट करेंगे तो यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ पर माइनस पुट करें वन पुट करेंगे तो यहाँ पर फाइव आ जाएगा, यहाँ पर माइनस वन पुट करेंगे तो प्लस के आ जाएगा, माइनस बारह बराबर जीरो हो जाएगा। तो इसको हल कर लेंगे, पाँच एक छः और छः में से बारह जाएगा तो माइनस छः, के माइनस छः बराबर जीरो, तो के बराबर आपका कितना आ जाएगा छः आ जाएगा, छः बिल्कुल राइट उत्तर इसका हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, इसका गुणनखंड आपको ज्ञात करना है, तो पाँच छः का छः हो जाएगा। सिंपल तरीके से आप दो तिहाई छः आप भी ज्ञात कर सकते हैं, जैसे x square minus two x minus three x minus six बराबर जीरो, तो यहाँ से आप ज्ञात कर लेंगे, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, यक्स स्क्वायर यक्स कॉमन करेंगे तो यक्स माइनस टू, यहाँ से थ्री कॉमन करेंगे तो कितना हो जाएगा यक्स माइनस टू, तो यक्स माइनस टू और यक्स माइनस थ्री आपका आंसर हो जाएगा। कौन, एक्स माइनस टू और यक्स माइनस थ्री आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, दिया हुआ कि बिंदु क्या दिया है, बिंदु माइनस तीन कमा पाँच और तीन कमा छः को ग्राफ में प्रदर्शित करना है। आप ग्राफ में आसान तरीके से प्रदर्शित करते हैं, जैसे कि माइनस टू यहाँ पर हो गया और प्लस तीन यहाँ हो गया, इन दोनों को मिला लेंगे तो माइनस टू का माइनस थ्री हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर ये पाँच हो गया और ये छः हो गया, इस तरह से इन सभी ग्राफ को आप दर्शा लेंगे। रैखिक समीकरण का आरेख भी इसको बना लेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि एक चित्र में पी क्यू आर और क्यू आर रैखिक युग्म बनाते हैं और ए बी का मान को ज्ञात करना है, जैसे कि ए माइनस बी बराबर अस्सी डिग्री दिया, कितना? ए माइनस बी बराबर अस्सी डिग्री दिया है, एक रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है तो ए प्लस बी बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। इन दोनों को जोड़ लेंगे तो बी भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर टू ए आ जाएगा।
और अस्सी में हम जोड़ेंगे कितना, एक सौ अस्सी, तो दो सौ साठ हो जाएगा। कितना, दो सौ साठ हो जाएगा। तो दो से इसको कटाएंगे तो वन तीन जीरो, यानी ए का मान आपका आ जाएगा एक सौ तीस डिग्री और तो बी का मान कितना डिग्री आ जाएगा, पचास डिग्री। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से लगा लेंगे। अगर उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है कि वन अपान टू और वन अपान थ्री के बीच चार परिमेय संख्या ज्ञात करना है। इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखता हूँ कौन सा बच्चा इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताता है और उसका कमेंट में पिन जरूर करूंगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि त्रिभुज एबीसी में ए माइनस बी बराबर पंद्रह डिग्री, बी माइनस सी बराबर तीस डिग्री, तो ए बी सी का हम आपको मान ज्ञात करना है। ए बी सी बराबर होता है एक सौ अस्सी डिग्री और सभी में मान धरकर आप आसान तरीके से ज्ञात कर लेंगे। यहाँ पर इन क्वेश्चनों को सिद्ध कर लेंगे तो एक क्वेश्चनों को आप अच्छी तरह से आसान तरीके से लगा लेंगे। मैं इन क्वेश्चनों को आपको अच्छी तरह से दिखा दे रहा हूँ। इसका आप हर का परिमेयीकरण करके ज्ञात कर सकते हैं इन सभी का, जो कि आपके लिए बिल्कुल आसान है। ये सभी आप अच्छी तरह से इस शेषफल प्रमेय द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। अगर।